Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही दमदार वीडियो लेकर आए जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील हम सबकी चहेती नाज़िया इलाही खान जी, जो कि अपने दमदार और बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती हैं, वो देंगी जबरदस्त इंटरव्यू pakistan की मशहूर यूट्यूबर Nimra Ahmed को। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट मजेदार और दमदार वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
अच्छा।
नहीं था कि एक बच्ची का रेप किया है। अब अभी आज से मैं इतने बड़े बड़े क्लेवेज का कपड़ा पहन करके नाच गाना करती रहूं और इंस्टाग्राम पे पोस्ट करती रहूं तो मेरा अगाड़ और पिछाड़ देखेंगे वो मुसलमान पुरुषों को।
अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं आपकी होस्ट निमरा, आप देख रहे हैं मेरा और आपका यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान मौजूद हैं जिन्हें बोला जाता है भारत की बेटी एडवोकेट नाज़िया इलाही खान। सबसे पहले मैम आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप अपने इतने टाइट शेड्यूल में से हमारे व्यूवर्स के लिए हमेशा ही टाइम निकालती हैं और हमारे शो पर आती हैं और हमारे व्यूवर्स आपको देखकर बहुत खुश होते हैं, आपकी राय को सुनकर बहुत खुश होते हैं। Thank you so much.
Vande Mataram, Bharat माता की जय, जय जगन्नाथ, हर हर महादेव। बहुत बहुत शुक्रिया निमरा। और मैं जानती हूँ कि कितने लोग खुश होते हैं और कितने लोग गालियां परोसते हैं, इसका अंदाजा मुझे है। और कौन खुश होते हैं मुझे सुन करके और कौन गालियां परोसते हैं इसका भी अंदाजा मुझे है। पर मुझे इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है जो गालियां परोसते हैं, क्योंकि वो अपने चरित्र का और अपने खास शांति प्रिय मजहब का वो परिचय खुद देते हैं।
हम्म
तो मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इस पर फिक्र करने की तो बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, क्योंकि जो गालियां परोसते हैं उनकी अपब्रिंगिंग और उनकी अम्मा ने उनको कैसी परवरिश दी है वो समझ में आ जाता है।
हम्म बिल्कुल मैम, बात तो आपने बिल्कुल ठीक की है और आज हम दो खास टॉपिक्स पर बात करने वाले हैं। पहले तो हम बात ये करेंगे कि जब एक ट्रेंड स्टार्ट किया गया था इंडिया के अंदर, शिवम दुबे की वाइफ ने स्टार्ट किया था कि बाइकआउट नाज़िया इलाही खान, वो ट्रेंड pakistan के अंदर भी लगा था। इवन मेरी अपनी क्लास फेलोज ने उस ट्रेंड को फॉलो करते हुए इंस्टाग्राम पर काफी पोस्ट की थी, व्हाट्सएप पर भी स्टेटस लगे थे। तो ये जो ट्रेंड बाइकआउट नाज़िया इलाही खान का है उस पर भी आज हम बातचीत करेंगे। और एक और बड़ा टॉपिक सामने आ रहा है, एक फैसला सुप्रीम कोर्ट का आया था दो हज़ार उन्नीस में, जब जिस पर काफी ज्यादा चर्चा की गई थी कि तीन सौ सत्तर को हटा दिया जाएगा कश्मीर के अंदर से, अब एक और फैसला आया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ही कि उत्तर प्रदेश के अंदर जितने मदरसा हैं उनको बैन किया जाएगा, कन्वेंशनल स्कूल्स में कन्वर्ट कर दिया जाएगा उनको। और सबसे बड़ी बात जो मेंशन की गई है वो ये की गई है कि भारत का जो कॉन्स्टिट्यूशन है आर्टिकल पच्चीस, छब्बीस एंड अट्ठाईस उसको वायलेट किया जा रहा है। भारत के कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर जो सेक्युलरिज्म मेंशन की गई है उसकी वायलेशन हो रही है मदरसों के अंदर। तो क्या कहेंगे मैम आप इस बारे में? सबसे पहले बात कर लेते हैं बाइकआउट नाज़िया इलाही खान पे।
चलो कर लेते हैं। बेसिकली मैंने उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश के कावड़ यात्रा पर जो नाम लिखने की जो बात थी, मैंने उसको समर्थन किया था उत्तर प्रदेश के चैनल पर, दिल्ली के चैनल पर और थोड़ा सा महाराष्ट्र के चैनल पर, और थोड़ा सा मैंने कावड़ यात्रा के नेम प्लेट को समर्थन किया था दुबई में। तो महाराष्ट्र में मेरे लिए कोई बॉयकॉट का ट्रेंड नहीं चला, उत्तर प्रदेश में कोई बॉयकॉट का ट्रेंड नहीं चला, दुबई क्योंकि इस्लामिक देश है वहां पर भी बॉयकॉट का ट्रेंड नहीं चला, दिल्ली में भी बॉयकॉट का ट्रेंड नहीं चला। और जहां मैंने कुछ भी नहीं बोला, पश्चिम बंगाल, वेस्ट बंगाल, ममता बनर्जी जी की जहां पर सरकार है, जहां पर मैंने कुछ भी नहीं बोला, कुछ भी नहीं, मतलब बिल्कुल भी नहीं। और वेस्ट बंगाल की पॉलिटिक्स से मैं थोड़ा सा कॉर्नर भी रहती हूँ, क्योंकि यहाँ पर पश्चिम बंगाल में जो भारतीय जनता पार्टी के जो नेता लोग हैं वो एक नहीं बहुत बार मुझे इंसल्ट किए हुए हैं, तो मैं थोड़ा सा साइड रहती हूँ, क्योंकि शायद पता नहीं, शायद उनको मैं हिंदी बोलती हूँ, उर्दू बोलती हूँ, इंग्लिश बोलती हूँ, तो शायद उनको अपनायत नहीं महसूस होती होगी जो यहाँ पर बी जे पी के नेता नेता लोग हैं, नेत्रियां हैं, क्योंकि मैं बंगाली नहीं हूँ, बाय बॉर्न मैं बंगाली नहीं हूँ, लेकिन बंगाली मैंने सीखा है। तो एक उनको जब मैंने देखा कि भारतीय जनता पार्टी के जो पश्चिम बंगाल के नेता लोग हैं उनको मुझसे बहुत घिन हो रही है, बहुत प्रॉब्लम हो रहा है, तो मैंने अपने आप को साइड कर लिया था पश्चिम बंगाल की पॉलिटिक्स से। और ज्यादातर मैं जियो पॉलिटिक्स और नेशनल नेशनल पॉलिटिक्स में ही मैं ज्यादातर इन्वॉल्व अपने आप को रखती हूँ। तो बंगाल में कुछ भी बोलने का कोई सीन शॉट बनता है नहीं, लेकिन सारे के सारे प्रदर्शन, सारे की सारी लिंचिंग, सारे के सारे एफ I R और सारे के सारे पुतले, मजलिस और और मजालिस और पूरा इस्लामिक पूरा जो एक वो होता है <coughs> गुस्ताख रसूल की सजा, वो सब हैंडबिल वगैरह सब पश्चिम बंगाल में छपा बटा और हुआ। यहाँ तक कि पश्चिम बंगाल में कई लोगों ने या मतलब एक ऐसा सीन क्रिएट किया कि बस अब इसको काट ही देना है, इसको खत्म ही कर देना है, इसको मार ही देना है।
और मेरे लिए बहुत दुर्भाग्य की बात होती है कि अगर कोई पश्चिम बंगाल का मुस्लिम या कोई हिंदू जो ममता बनर्जी के पार्टी से आता है या कोई उसको पैसा दे करके मुझे डिफेम या मलाइन करवाता है, तो उसमें हमारे पश्चिम बंगाल के भारतीय जनता पार्टी के कुछ वर्कर और नेता भी उसमें इन्वॉल्व होते हैं और वो म्यूचुअल फ्रेंड में पाए जाते हैं। हालांकि ऐसे एक चैनल है जिसको, जो फेसबुक चैनल है और जिसने सिर्फ मुझे बेइज्जत करने के लिए वो चैनल खोल करके रखा है। जब मैंने उसको हाई कोर्ट में डाला, उस चैनल के खिलाफ मैंने केस किया, तो मुझे बात मुझे बाद में पता चला कि इसमें मुझे मुझे मतलब डिपार्टमेंट से पता चला कि नाजिया जी इसमें तो बी जे पी के भी नेता और वर्कर हैं जो इस चीजों को स्प्रेड कर रहे हैं। एंड I was shocked कि ऐसा कैसे हो सकता है। तो उन्होंने मुझे प्रूफ दिया है बजाफ्ते, कुछ डिपार्टमेंट के लोगों ने मुझे प्रूफ दिया है कि ये देखिए म्यूचुअल फ्रेंड में बी जे पी के भी कुछ वर्कर हैं जो पश्चिम बंगाल के हैं। तो एक तो मुझे लगा कि मैं बंगाली नहीं हूँ, it's not mean कि आप किसी के घर की बेटी को, किसी की माँ को आप इस तरीके से मलाइन करने का हक रखते हैं, लेकिन यहाँ पर ये प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर मतलब ये सारी चीजें उठी। अब मैंने बोला क्या था, ये बहुत बड़ी बात है कि वाकई में क्या मैंने इस्लाम को डिफेम किया था, क्या वाकई में मैंने नाउजुबिल्लाह प्रॉफिट मोहम्मद के खिलाफ बोला था, क्या वाकई में मैंने मुसलमानों को हर्ट किया था? तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और जब मेरे खिलाफ एफ I R हुए तो मुझे जब पुलिस अरेस्ट करके लेके गई तो I got bail in two hours. मैं मुझे दो घंटे में बेल मिला। और जिस ऑफिसर ने मुझे सुबह में एकदम दर्जन से भी ज्यादा पुलिस मेरे घर पर आई कि जैसे लग रहा है कि मैं ही लेडी लॉरेन बिश्नोई हूँ, इस हिसाब से मुझे अरेस्ट करने आई थी। दस दस नौ सितंबर की बात मैं बता रही हूँ। तो मतलब सभी खुश हुए थे, जो टी एम सी में है वो भी खुश हुए थे, जो बी जे पी में है वो भी खुश हुए थे, जो लेफ्ट फ्रंट में है वो भी खुश हुए थे कि चलो भाई अब ये गई यहाँ, अब गई, अब अंदर रहेगी, जेल के अंदर रहेगी। कुछ लोगों ने तो मुझे मैसेज भी कर दिया था कि हैप्पी वेकेशन, वतो इज़्ज़ु मन तशा वतो ज़िल्लु मन तशा लिख करके कि हैप्पी वेकेशन।
ओह!
कुछ लोगों ने मुझे ये भी आ, मतलब मैसेज भेज दिया था मेरे फोन पर। तो वतो इज़्ज़ु मन तशा, इज्जत देने वाला अल्लाह अल्लाह है, वतो ज़िल्लु मन तशा, बेइज्जत करने वाला भी अल्लाह है। तो स्ट्रैटेजी कोई भी बना ले, इतनी लंबी लंबी दाढ़ी वालों ने बहुत स्ट्रैटेजी बनाई। और जो फेक मुस्लिम जो दारू पीते हैं, जो लौंडियाबाजी करते हैं, जो ओयो रूम जाते हैं, जो प्रोस्टिट्यूट्स बुलाते हैं, जो अपनी माँ के साथ हम बिस्तरगी करता है, जो अपनी माँ के ब्रा के बटन्स को लगाता है, जो माँ नमाज पढ़ती है लेकिन माँ माँ के साथ एक बिस्तर पर सोता है, तो ऐसे लोगों ने मुझे मैसेज किया था कि हैप्पी वेकेशन।
तो वो तो वो तो इज्जो मन तशा, मैं दो घंटे में रिटर्न आई और पूरी इज्जत आबरू के साथ आई। लेकिन हाँ, ये सिनेरियो क्रिएट किया गया था pakistan से ही। आप जो कह रही है ना कि शिवम दुबे की वाइफ ने पहले स्टार्ट किया था, नहीं नहीं, ये इसका बिस्मिल्लाह हुआ था pakistan से ही।
ओ हाँ, अच्छा।
pakistan में एक <coughs> जफर अहमद नाम का एक बंदा था जिसने उत्तर प्रदेश में जो मैंने कावड़ यात्रा के नेम प्लेट पर के मुसलमान हिंदू का नाम क्यों रखेंगे, वो जो मैंने स्टेटमेंट दिया था उसने उसको उठाया था, उस पर रिएक्शन बनाया था, जिसमें pakistan की एक हिजाबन और जिहादन भी बैठी थी और बैठ करके उस उन्होंने मतलब बहुत अच्छे तरीके से जो वो लोग pakistan में करते हैं, भड़काना बहकाना और इमाम रेप कर ले तो उसका उसी का समर्थन करना और ब्लास्फेमी के नाम पर किसी का गला कटवा देना, तो जो pakistan में होता है उन्होंने उसी सिचुएशन में सारे सिनेरियो को मेरे लिए क्रिएट किया था।
अच्छा।
ये स्टार्ट pakistan से हुआ था। तो जब उसकी एक क्लिपिंग वायरल हुई, मैंने कहा कि क्या अवैसी लॉन्जरी की दुकान खोल रहा है कोई, कोई महमूद चप्पल की दुकान खोल रहा है। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल मैंने दिए कि जब हिंदू मुसलमानों के नाम से कोई चीजें नहीं करते हैं तो फिर मुसलमान महादेव ढाबा क्यों रखता है या मुसलमान दुर्गा माँ ढाबा क्यों रखता है? भाई आप तो हिंदुओं को काफिर बोलते हो और काफिर बोल करके इस्लाम के जस्टिफिकेशन पर माले गनीमत समझ करके उनकी बहू बेटियों को लूटते हो और उनका गला काटते हो, उनकी मंदिरों को तोड़ते हो, तो फिर आप उनका नाम रख करके क्यों कमा रहे हो? It's better अपना नाम रखो, वो ज्यादा बेटर होगा। तो उसको फिर वहां से वायरल हुआ। स्टार्ट जो है बिस्मिल्लाह जो है वो pakistan से ही हुआ था। फिर उसको बरकतल्लाह किया शिवम दुबे की वाइफ अंजुम खान ने, उसने तो बजाते ट्वीट कर दिया और इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर दिया कि हमारे आका के खिलाफ नाजिया इलाही खान ने इतनी बुरी बात कही है, तुम मुसलमानों का खून सफेद हो चुका है, अब इसकी खबर लेने का वक्त आ चुका है।
हम्म।
हालांकि दो हज़ार इक्कीस में भी शिवम दुबे की वाइफ ने आ, हिंदुओं को बहुत बुरा भला कहा था, अंधभक्त, गोबर भक्त, मूर्ति पूजा कर।
तो उनके अपने शोहर तो हिंदू ही है ना, तो उनके अपने जिनसे उन्होंने शादी की वो तो खुद हिंदू है।
तो वही तो जब मैंने उसका रिप्लाई दिया और जब ये चीजें, ये तो दस सेकंड में वायरल हो गया जब अंजुम खान ने किया, तो दस सेकंड में पूरी दुनिया में वायरल हो गया।
अच्छा। हम्म।
और जब पूरी दुनिया में वायरल हुआ तो कंटिन्यूअसली, और मैं महाराष्ट्र में थी, मुझे कुछ पता नहीं कि मेरे खिलाफ में इतना बड़ा कुछ सीन क्रिएट हो चुका है, मुझे कुछ भी नहीं पता था। जब मेरे पास मीडिया का फोन आना स्टार्ट हुआ, वो भी मुझे इंटरनेशनल, मुझे फ्रांस से एक मीडिया का, जो क्रिकेट को आ, मतलब वो लोग दिखाते हैं, क्रिकेट का पूरा वो करते हैं, टेलीकास्ट करते हैं, वहां से मुझे फोन आया कि क्रिकेटर शिवम दुबे की वाइफ अंजुम खान ने आपकी खबर लेने के बारे में ट्वीट किया है और इंस्टाग्राम पे पोस्ट किया है।
हम्म।
मैंने उसको कहा क्या बोल रहे हो, what are you saying, I don't know, what is this bullshit. मैंने ये रिप्लाई दिया क्योंकि मुझे बिल्कुल यकीन ही नहीं हो रहा था, क्योंकि देखो मैं सनातन धर्म को बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, मैं पूजा करती हूँ, तो मैं किसी भी हिंदू को गालियां तो दे ही नहीं सकती। तो शिव, शिवम दुबे से शादी करने के बाद मुझे लगा कि अंजुम खान थोड़ा तो लिहाज रखेगी ना अपने हस्बैंड के आ, आ, धर्म का, थोड़ा तो वो केयर करेगी अपने हस्बैंड के धर्म का। अब मैं इस बात को कन्विंस ही नहीं कर रही थी। उसके बाद फिर मुझे भारत के नेशनल न्यूज से कंटिन्यू फोन आना स्टार्ट हुआ कि आपका रिप्लाई दीजिए, आपका रिप्लाई दीजिए। अब मैं सोची कि हजारों को रिप्लाई देने से बेटर है कि मैंने एक शॉर्ट बनाया और मैंने कहा कि शिवम दुबे की धर्म पत्नी अंजुम खान दुबे, तुम अंजुम खान ही रह गई हो और शिवम दुबे को तुमने मोहम्मद शब्बीर कर दिया है, और यही वजह है कि तुम्हारा हस्बैंड भी जिहादी हो गया और तुम तो जिहादन।
हम्म।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जिसमें आपने देखा Nazia khan जी ने बात की कैसे उनके खिलाफ बॉयकॉट का ट्रेंड चलाया गया, वो भी क्रिकेटर शिवम दुबे की पत्नी अंजुम खान के द्वारा। तो इसके बारे में आपके क्या विचार है, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट दमदार और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।